मेरे राइट हैंड साइड में एक दरगा वहां पे उस पहाड पे आप देख पा रहे हो जो कि बस अन्न शत्र से दो सो मेटर्स की दूरी पे है यानि कि बहुत दिन हज्दीक बड़े इंट्रेसिंग जगा है चलो देखते हैं हजरत शेख नुरुद्दिन चिस्तिर अलेही दरगा ऐसे बोर्ड पे लिखा है स्वामी समध महाराज जी के मंदिर तो सेकड़ो भक्त आए दिन दर्शन लेते हैं पर दो जब तक इस पीर के दरपे आके माता नहीं तेखते तब तक अकलकोट की आत्रा इंकंप्लीट ही मानी जाती है साड़े आठ सो साल पुरा नहीं यानि ये स्वामी जी के आउता धारन करने से भी करिब करिब साथ सो साल पहले की दरगा है कि दरगा के अंदर शेख नूर वावा जी की मजार है उनके करीब एक और मजार आप देख पा रहे होंगे यह चोटे से ब्राह्मान बच्चे की समाधी है हलागी इसके बारे में मैंने बहुत कोशिश की जानने की लेकिन मुझे इंफोर्मेशन नहीं मिल पाई अगर आप मेंसे किसी को पता है तो प्लीज निचे कमेंट बॉक्स में मेंचन करके मुझे बताईए अब जब इस दरबार में आएंगे तब अटलिस्ट गुलाब का एक फुल तो औरपन कर ही दीजिए शायद कुछी दिन पहले इस गुम्बद में कांच की कलाकरी की गई है बहुत ही प्यारी दिख रही है जो इस दरबार की शान को चार चान लगा रही है दरबार से बाहर आने पे आपको बाई तरफ एक और मजार दिखाई देगी जो की है शेक नूर बाबाजी की बेहन हजरत पीर बेगम भी साहिबा जी की है कहते हैं जिन लड़कियों की सही वक्त पे शादी नहीं होती उनके हातों से यहाँ पर हरी चूड़ियां आरपन की जाती है जिससे शादी जल से जल होने में वो महाशक्ती मदद करती है मैं जब भी इस दरगा पे आता हूँ तब गुरुचत्र के ग्यारवे अध्या का पटन जरूर करता हूँ कहां जाता है देर रात तक स्वामी समर्थ यहाँ पर तपस्या किया करते थे गंटों तक शेक नूर बाबाजी की साथ बाते किया करते थे मतलब उनकी मजार को देखकर अब पता नहीं ये दो महाशक्ति आपस में क्या बाते करते रहेंगी उनकी लीला तो वही जाने बॉस फिलहाल अपने पूरे देश के हालात एक तरफ और यहाँ का माहूल एक तरफ यहाँ पे शेक नूर बाबाजी ही स्वामी समर्त है और स्वामी समर्त महराज ही शेक नूर बाबा है वो श्रीडी वाले बाबा बोलते हैं ना सबका मालिक एक है वीडियो का लाइक कीजिए और शेयर कीजिए फिर मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई